गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं सभी? उम्मीद करता हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे। Today is fifth of August 2023 और डे है सैटरडे। तो चलिए आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हम लोग डिस्कस करेंगे, हाउ टू फाइंड, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, how to find square root बोल दो या अंडर रूट बोल दो, बात एक ही है। How to find under root of non perfect square. पहले तो समझिए कि नॉन परफेक्ट स्क्वायर जो वो होते क्या हैं। आप सभी को पता है, आपने जो वो स्क्वायर पढ़े होंगे सभी ने। स्क्वायर क्या होते हैं? स्क्वायर होते हैं जैसे वन का स्क्वायर क्या होता है? वन ही होता है। वन का, वन की पावर में कुछ भी रख दो वो तो वन ही रहेगा, ठीक है। लेकिन टू का स्क्वायर क्या होता है? फोर होता है। थ्री का स्क्वायर क्या होता है? थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है। फोर का स्क्वायर फोर फोर ज़ा सिक्सटीन होता है। तो जो नंबर हमारे पास आ रहे हैं, जैसे वन है, फोर है, नाइन है, सिक्सटीन है, आ, ये है हमारे परफेक्ट स्क्वायर नंबर। क्या बोलते हैं इनको? Perfect square number. अब परफेक्ट स्क्वायर नंबर का जो अंडर रूट है वो तो आप सभी को आ, पता ही होता है। अगर आपको स्क्वायर पता है सभी, कम से कम थर्टी तक जो वो याद कर लीजिए अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो फोर का अंडर रूट जो वो क्या होता है? टू सा, क्योंकि टू का स्क्वायर फोर होता है तो फोर का अंडर रूट, स्क्वायर और अंडर रूट आपस में इक्वल, मतलब कि अपोजिट होते हैं, ठीक है। तो इसलिए अगर अंडर रूट फोर बोलूँ तो टू हो जाएगा, अगर टू का स्क्वायर बोलूँ तो फोर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर है उसका अगर अंडर रूट निकालें वो तो ईजी हो गया। जैसे मैं थर्टी सिक्स का अंडर रूट बोलूँ तो सिक्स हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं वन ट्वेंटी वन का अंडर रूट बोलूँ तो इलेवन हो जाएगा। अगर मैं सिक्स सेवन सिक्स का अंडर रूट बोलूँ तो ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। बस आपको पता होना चाहिए, ठीक है। जैसे मैं थर्टी का होता है, थ्री थर्टी मल्टीप्लाई बाय थर्टी कर लो, नाइन हंड्रेड हो जाएगा, तो थर्टी बन जाएगा, ठीक है। आ, तो कुछ इस तरह से जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर है उनका अंडर रूट तो ईजी है, ठीक है। इसके और भी कई सारे मेथड हो सकते हैं, लेकिन आज हम देखेंगे कि कुछ एक नंबर, छोटे-छोटे नंबर होते हैं, उनको आप एक ट्रिक से जो वो कर सकते हैं। जैसे अच्छा, एक दो नंबर जो मैं आपको बताता हूँ वो आप याद रख लो। अगर आप टेंथ क्लास में भी है, अगर आप मतलब स्कूल में भी है, अभी जैसे नाइन्थ में है, टेंथ में है, या अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो तो आपको याद रखना ही है। लेकिन अगर आप नाइन्थ टेंथ क्लास में हैं तो भी आपको जो वो इसके बारे में, इसको जो वो रट के चलना पड़ता है। जैसे अंडर रूट टू की वैल्यू होती है तो one point four one four जो इसकी वैल्यू होती है। अगर अंडर रूट थ्री की वैल्यू बताऊँ तो one point seven three two one होती है इसकी वैल्यू, ठीक है, अप्रॉक्स। तो ये दो वैल्यू तो आप याद ही रख लो, ठीक है, कम से कम ये दो वैल्यू तो याद ही रख लो। अच्छा, वन का अंडर रूट क्या होता है? देखिए वन के ऊपर अंडर रूट का मतलब क्या होता है पहले समझिए। वन का अंडर रूट, पहले तो अंडर रूट, अगर अंडर रूट की जगह मैं कुछ और लिखना चाहूँ तो मैं लिख सकता हूँ हाफ पावर में हाफ, यही होता है इसका मतलब, वन की पावर में हाफ। तो वन की पावर में हमने देखा था कि कुछ भी हो वो तो वन ही रहेगा, चाहे जीरो ही क्यों ना हो वो तो वन ही रहेगा, ठीक है। जीरो का कंसेप्ट ये है कि अगर पावर में किसी के भी जीरो हो वो वन हो जाएगा, ठीक है। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है।
बात करते हैं अंडर टू हो गया, थ्री हो गया, अंडर फोर तो आप सभी को पता है कि टू होता ही है, ठीक है। अंडर फाइव कैसे निकालें, ये है हमारा आज का topic. Under five, under seven और, और भी ऐसे नंबर जिसको आप जो वो बड़े आराम से जो वो सॉल्व कर सकते हैं, बहुत सारे और भी इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं। पहले देखते हैं अंडर फाइव को कैसे सॉल्व करें, ठीक है। आप एक इसी को देखिए, फिर जो वो आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। अगले वाला अंडर सेवन देख लेंगे, फिर जो आप बहुत सारे नंबर अगर इसी टाइप के नंबर हैं तो जो आप उनको ये जो वो नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। फोर था, फिर फोर के बाद वो कौन था, फाइव, फाइव या ट्वेंटी फाइव था, सॉरी टू टू या फिर थ्री थ्री या नाइन था, ठीक है। नाइन परफेक्ट स्क्वायर है, लेकिन इनके बीच में भी जो बच गए जैसे फाइव है, सिक्स है, सेवन है, एट है, ये नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, ठीक है। तो अंडर फाइव को क्या मैं जो ब्रेक करके लिख सकता हूँ, सबसे पहले इसको ब्रेक करिए, ब्रेक करिए किसमें, जो इसके आसपास वाला पिछले वाला परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, तो इसके पिछले वाला तो फोर ही है, तो क्या मैं इसको फोर प्लस वन लिख दूँ? यस, लिख सकता हूँ बड़े आराम से। अब मैं क्या करूँगा देखिए, अब आपको क्या करना है, आ, इसको जो वो अलग अलग कर देना, जैसे अंडर रूट इसके नीचे भी है, इसके नीचे भी है, ठीक है। तो मैंने इसको अलग अलग थोड़ी देर के लिए कर लिया। तो क्या मैं अंडर रूट फोर की वैल्यू को टू लिख सकता हूँ, टू प्लस और वन का अंडर रूट तो वन ही रहता है। आप ऐसे देख लो कि आपने क्या करना है इस स्टेप में, वन लिखना है क्योंकि यहाँ पे वन था, ठीक है। नीचे जो वो ए वाला जो नंबर है, जैसे यहाँ पे टू है, ठीक है, तो इसी टू को जो वो नीचे लिखना है और इसी टू से जो वो मल्टीप्लाई भी करना है, ठीक है। इसको आप फिर से समझिए एक बार, मैं एक बार फिर से बताऊँ क्या करना है। अंडर रूट फाइव को ब्रेक किया हमने, कैसे, फोर प्लस वन लिख सकता हूँ क्योंकि फोर एक परफेक्ट स्क्वायर है, फोर का स्क्वायर अंडर रूट तो टू हो गया, ठीक है। अब आपने जो वो ऐसे नीचे जो वो डिनोमिनेटर में वन के नीचे, क्योंकि यहाँ पे वन था, कुछ और होगा तो उसके नीचे लिखना है, टू का टू को लिखना है, ठीक है। क्या लिखना है, टू को लिखना है और टू के साथ इसी टू को जो वो मल्टीप्लाई भी करना है, ठीक है। टू के साथ इसी को मल्टीप्लाई। अगर आप ऐसे नहीं देख रहे हैं, अगर आप कुछ चलिए ऐसे याद रख लो कि टू से ही मल्टीप्लाई करना है। आ, दूसरे में जब आपको समझ आएगा जब आप अंडर रूट सेवन करेंगे, ठीक है। तो ये बन जाएगा two plus one upon four. अब आपको ना इसको सॉल्व करने की जरूरत है नहीं, क्योंकि वन फोर्थ, वन फोर्थ बोलता है वन का फोर्थ पार्ट और वन का फोर्थ पार्ट जो जीरो पॉइंट सेवन फाइव होता है, सॉरी जीरो पॉइंट सेवन फाइव नहीं, जीरो पॉइंट टू फाइव होता है, वो तो थ्री फोर्थ पार्ट होता है, ठीक है। मतलब कि पूरे वन का चौथा हिस्सा कौन सा होगा, देखिए ट्वेंटी फाइव फोर जो होता है हंड्रेड, अगर मैं हंड्रेड में से देखूँ, लेकिन वन में से देखूँ तो जीरो पॉइंट टू फाइव हो जाएगा। तो क्या मैं इसको two plus zero point seven five लिख लूँ, सॉरी सेवन फाइव बोल रहा हूँ, टू फाइव होगा, जीरो पॉइंट टू फाइव लिख लूँ, यस। तो इसका मतलब है तो सॉल्व हो गया फिर टू पॉइंट टू फाइव अप्रॉक्स जो आप जीरो पॉइंट टू फाइव जो इसको ले सकते हैं। वैसे आगे भी इसके नंबर जो वो चलेंगे digit two five six three ऐसे जो वो चलते रहेंगे। तो ये देखा हमने अंडर फाइव का, अगर नहीं समझ आया तो अंडर सेवन का देखिए आपको समझ आ जाएगा। क्या करना है, इसके पिछले वाला तो फोर ही था, तो फोर प्लस थ्री लिख सकता हूँ इसको, यस लिख सकता हूँ। क्या मैं इसको टू लिख दूँ, यस। थ्री अपॉन क्या लिखूँ, थ्री अपॉन टू, और इसी टू के साथ जो वो मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो ऐसे तो हमने पिछले वाला भी किया था, तो ये बन जाएगा two plus three upon four. अब जो वो थ्री फोर्थ की वैल्यू होती है जीरो पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। ये मेरे दिमाग में बार बार आ रहा था जीरो पॉइंट सेवन फाइव, तो ये बन जाएगा two point seven five, two point seven five. ऐसे ही जो आप बहुत सारे और भी नंबरों के जो नॉन परफेक्ट स्क्वायर हैं उनके जो वो इस ट्रिक से जो निकाल सकते हैं, ठीक है। क्यों, क्योंकि आपको पता ही है कि जैसे पाई की वैल्यू होती है ना, पाई की वैल्यू होती है sorry twenty two upon seven, ठीक है। अगर मैं डेसिमल में बताऊँ तो ये हो जाएगी three point one four one five nine two six five, ठीक है। इतनी बड़ी वैल्यू है वैसे, बड़ी तो इतनी है कि ये ख़त्म ही नहीं होगी, लेकिन मैं आ, कम से कम आप जो वो चार पाँच डिजिट तक जो वो याद रख लो, लेकिन यूज़ जो वो यही होगा दो डिजिट वाला ही। तो कम से कम दो डिजिट तो इसी से हमारे जो मेथड है उसी से भी निकल रहे हैं। जैसे हमने टू पॉइंट सेवन फाइव निकाल लिया अंडर रूट सेवन की वैल्यू, तो अंडर रूट फाइव की हमने निकाल ली टू पॉइंट टू फाइव, ठीक है। मुझे लगता है कि ये वैल्यू जो आपको नहीं भूलनी चाहिए कभी भी। जैसे अंडर रूट टू की मैंने पहले ही बता दी वन पॉइंट फोर वन फोर, ठीक है। अंडर रूट थ्री की तो याद ही रख लो one point seven three two one, ठीक है। ये कुछ वैल्यू है, जब आप थोड़ा सा टाइम जो इन पर लगाओगे तो जो वो आपको मुझे लगता है कि कभी भी नहीं भूलेंगे, कभी भी काम आ सकती है, चाहे वो कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, चाहे वो कोई एंट्रेंस एग्जाम है, चाहे आप स्कूल में ही जो वो बोर्ड का एग्जाम है कोई। Okay, thank you and have a great day.